नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका technical GYAAN में Surender singh adhikari के साथ। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है diesel generator. दोस्तों, इस वीडियो में हम diesel generator की बेसिक और महत्वपूर्ण बातों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों एंड तक बने रहिए क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कैसे इसकी वर्किंग होती है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये फ्यूल का पाइप आ रहा है। ये फ्यूल का पाइप सबसे पहले यहाँ पे वाटर सेपरेटर में आता है। दोस्तों, इस वाटर सेपरेटर का जो काम होता है, जो फ्यूल में वाटर मिक्स होता है इन केस, तो ये वाटर यहाँ पे बॉटम में आ जाएगा और फ्यूल हमारा क्लीन होके इस पाइप के थ्रू होता हुआ इस फ्यूल फिल्टर में आएगा। दोस्तों, इस फ्यूल फिल्टर के अंदर जो भी फ्यूल में डस्ट पार्टिकल होते हैं ये फ्यूल फिल्टर एब्जॉर्ब करता है और इस पाइप के थ्रू होता हुआ फ्यूल गवर्नर के थ्रू होता हुआ एक्चुएटर से सीधा dg के अंदर जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों जो गवर्नर का काम है वो ये है, ये गवर्नर फ्यूल की सप्लाई dg को देता है एक्चुएटर के थ्रू। ये जो हमारी कॉइल है ये एक्चुएटर को जो है ऑपरेट करती है। जब हमारे dg में लोड ज़्यादा होता है तो ये एक्चुएटर जो है फ्यूल की सप्लाई dg को ज़्यादा देता है। जब लोड कम होता है तो उसके अकॉर्डिंग ये फ्यूल की सप्लाई रिड्यूस कर देता है। उसी के अकॉर्डिंग हमारा एक्चुएटर काम करता है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं चार ऑयल फिल्टर, ये ऑयल फिल्टर जो हमारे dg के अंदर जो ऑयल मूव होता है उस ऑयल ऑयल को ये ऑयल फिल्टर जो है क्लीन करते हैं। जो भी डस्ट पार्टिकल होते हैं ये ऑयल फिल्टर उसको क्लीन करते हैं ताकि हमारा जो है इंजन जो है डैमेज ना हो और एकदम सही तरीके से चलता रहे। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये हमारे सिलेंड्रिकल ब्लॉक हैं। इसमें छः सिलेंड्रिकल ब्लॉक हैं। ये टैपिट कवर होते हैं। इसके अंदर जो हमारा पिस्टन होता है सिलेंड्रिकल ब्लॉक के अंदर रेसिप्रोकेटिंग मोशन, मोशन में अप एंड डाउन मूव करता है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं सामने ब्लैक कलर के एयर फिल्टर हैं। इसमें जो एयर यहाँ से एयर सक होती है, एयर सक होके इस पाइप के थ्रू होती हुई सीधा इस dg के चैम्बर के अंदर जाती है। और दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं वैक्यूम इंडिकेटर है। ये वैक्यूम इंडिकेटर यदि यहाँ पे ग्री रेड कलर का निशान आ जाए, रेड हो जाए, तो समझ लो हमारे एयर फिल्टर ब्लॉक हैं, इसे हमें क्लीन करना पड़ेगा, अदरवाइज इसे हमें रिप्लेस करना पड़ेगा। तो दोस्तों, यहाँ से एयर आता है, इस dg के चैम्बर में जाता है, ऑयल के साथ उसका कंबस्चन होता है, फ्यूल के साथ उसका कंबस्चन होता है। और यहाँ से जो एग्जॉस्ट एयर है, ये जो आप देख रहे हैं, ये जो हमारा टर्बो चार्जर है, इससे जो एग्जॉस्ट एयर है यहाँ से इस पाइप के थ्रू सीधा बाहर निकल जाती है। तो दोस्तों, ये जो हमारा टर्बो चार्जर है ये अस्सी हज़ार से एक लाख आरपीएम की स्पीड पे काम करता है। ये सेल्फ ऑपरेटेड होता है दोस्तों। आइए दोस्तों, ये देख रहे हैं आप कूलेंट, कूलेंट टैंक।
ये इसका लेवल इंडिकेटर है, इस समय हमारा कूलेंट पूरा फुल है और यहाँ से हमारा जो है कूलेंट इन होता है। ये हमारे दोस्तों कूलेंट फिल्टर हैं। कूलेंट में जो भी डस्ट पार्टिकल है इस फिल्टर में अब्जॉर्ब होते हैं और इस पाइप से होते हुए ये जो सिलेंड्रिकल ब्लॉक हैं इसके चारों तरफ ये पाइप रोटेट होते हैं। यहाँ पे हमारा कूलेंट सिलेंड्रिकल ब्लॉक के अंदर जो हमारा पिस्टन अप एंड डाउन होता है, उसकी जो टेम्परेचर को जो इंक्रीज होता है उसका टेम्परेचर ये एब्जॉर्ब करता है और कूलेंट ये वापस गर्म हो जाता है और ये गर्म कूलेंट यहाँ पे आके इसमें इसके अंदर ये देख रहे हैं जो आप ये टैंक है, इसमें जो है हमारा जो पानी होता है, जो कूलिंग टावर से हमारे जो पाइप आ रहे हैं, ये कूलिंग टावर का कोल्ड वाटर उस कूलेंट से हीट एक्सचेंज करता है और ये हमारा कूलेंट वापस ठंडा होके इन सिलेंड्रिकल ब्लॉक के अंदर जाता है। तो ये जो हमारी रोटेशन है ऐसे कंटिन्यू चलती रहती है। तो दोस्तों चलते हैं आइए हम डीजी की दूसरी साइड पे। दोस्तों ये हमारी डीजी की दूसरी साइड है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये दो बाईपास ऑयल फिल्टर लगे हैं। इनकेस अगर वो हमारे ऑयल फिल्टर चौक होते हैं तो उस कंडीशन में हमारे बाईपास ऑयल फिल्टर काम करते हैं। उसमें बाईपास एक गैस रिटर्न वाल होता है, bypass fuel bypass oil return valve होता है, जिसके थ्रू हमारे ऑयल फिल्टर जो है ऑपरेट होते हैं। दोस्तों ये जो हमारी दो बैटरियां हैं, ये बैटरियां जो हमारी लगी हुई हैं, ये जो हमारा सेल्फ स्टार्टर है इसको स्टार्ट करने के लिए ये जो आप देख रहे हैं, ये बैटरियां हमारी सेल्फ स्टार्टर को सप्लाई देती हैं और ये जो सेल्फ स्टार्टर है हमारे फ्लाई व्हील से कनेक्टेड होते हैं, फ्लाई व्हील हमारे गियर से कनेक्टेड होते हैं। जैसे ही हम डीजी को स्टार्ट करते हैं हमारे गियर रिलीज होते हैं और फ्लाई व्हील हमारा फ्री होकर घूमने लगता है। और दोस्तों ये जो हमारा है यहाँ पे अल्टरनेटर, ये अल्टरनेटर जो है हमारे इस बैटरी को चार्ज करता है। जब हमारा डीजी रन करता है तो ये अल्टरनेटर भी चलता है साथ में, जो कि बैटरी को चार्ज करता है। और जब हमारा डीजी ऑफ हो जाता है तो उस कंडीशन में हमारा ये अल्टरनेटर भी ऑफ हो जाता है। दोस्तों ये इसका अल्टरनेटर है, ये यहाँ से ये इंजन के थ्रू इससे कनेक्टेड होता है। जब हमारा इंजन रोटेट होता है तो ये अल्टरनेट अल्टरनेट हमारा रोटेट पोजीशन में आता है, चलता है, जिससे यहाँ पे इस चैम्बर में जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है और ये इलेक्ट्रिसिटी इस केबल के थ्रू यहाँ से बाहर जाती है। दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये यहाँ पे सेंसर है जो कि इंजन की जो स्पीड को, आरपीएम को जो कंट्रोल करता है। ये जो डीजी हमारा 1500 आरपीएम पे रन करता है दोस्तों। और दोस्तों ये जो हमारा है ये यहाँ पे ऑयल चार्जिंग पॉइंट है। जब भी हमने डीजी अपने ऑयल रिप्लेस करना है, नीचे बॉटम से ऑयल निकलेगा और यहाँ से हम नया ऑयल इसमें फिल करेंगे। और ये जो हमारी जो डिप स्टिक है, यहाँ से हम ऑयल का लेवल वगैरह चेक कर सकते हैं, कितना हमारा इस कंडीशन में यहाँ पे अभी लेवल की क्या कंडीशन है, लो है या हाई है। तो दोस्तों ये थी डीजी की पूरी बेसिक जानकारी। कैसी लगी दोस्तों आपको ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट ज़रूर करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकॉन है, इसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ताकि मेरी नई वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।